So hey guys the legend of sky lord series के इस एपिसोड की शुरुआत लास्ट एपिसोड के एंड के साथ में ही होती है, जहां पर किंग राव जैसे ही अपने साथ में ले जा चुकी होती है जियांग मैंग को। तो उसके बारे में खोज पता करने के लिए उसी के पीछे भागना शुरू कर दिया था Xiao Chen ने, और वो चलते हुए एक बहुत ही अजीब से सूखे हुए जंगल के बीच में आ चुका था। Xiao Chen कहने लगता है कि आखिर ये किस टाइप के घोस्ट और डीमंस हैं, और यहाँ पर जितने भी स्क्रोल लटक रहे थे उन सभी के ऊपर कोई ना कोई इंचेंटमेंट होती है, जिसके बारे में Xiao Chen सोचने लगता है कि आखिर ऐसा बंदा कौन है जो कि यहाँ पर प्रैक्टिस कर रहा होगा कैलीग्राफी को। जिसके बाद वो चलते हुए एक बहुत ही अजीब सी जगह पे आ जाता है, जहाँ पर हम एक बंदे को देख पाते हैं और इसी जगह पे बेहोशी की हालत में डली हुई होती है जियांग। वो बंदा ये कहने लगता है कि मैं ये जानना चाहता हूँ कि आपको मेरी कैलीग्राफी कैसी लगी। इसका एक्चुअल में नाम होता है जी लाओ। तो Xiao Chen उससे कहने लगता है कि देखो वैसे मैं ज्यादा कुछ तो जानता नहीं हूँ कैलीग्राफी के बारे में, लेकिन मैं यहाँ पर जितने भी पेपर्स को देख पा रहा हूँ उनके ऊपर तुमने उसके ऊपर बहुत ही कमजोर पेन का यूज किया है और साथ ही ये बहुत ही ज्यादा पुराने फैशन के भी हो चुके हैं। इसी वजह से मुझे तुम्हारी इन घटिया चीजों में जरा से भी इंटरेस्ट भी नहीं है। इसकी वजह से जीलाओ हंसते हुए ये कहने लगता है कि मैं चाहता तो इस लड़के को यहाँ से लेकर भाग भी सकता था, लेकिन मुझे पता था कि लिंगुइन सेक्ट में कोई एक ऐसा बंदा है जो कि बाहर से आने वाले लीडर्स को एक एक करके मारते जा रहा है, उनको हराते जा रहा है। मुझे ये सब कुछ बताया सोल वैली की किंग राव ने। ये देखना चाहता हूँ कि आखिर इस मास्क के नीचे कौन सा चेहरा छुपा बैठा है। जिस बात पर तभी Xiao Chen उससे कहने लगता है कि अब क्योंकि तुम ये जानते हो कि हुओली और किंग राव दोनों ही मेरी बराबरी नहीं कर पाए थे, तो फिर तुम्हारे जैसा बुड्ढा यहाँ पर मुझसे फाइट करने के लिए क्यों आ गया, तुम मौत के घाट उतार दिए जाओगे। तो जी लाओ कहने लगता है कि देखो फ्लेम सेक्ट और लॉस्ट सोल वैली, आखिर तुम उनका कंपैरिजन कैसे कर सकते हो मेरे डिवाइन स्वॉर्ड पीक से। जैसे कि Xiao Chen कहने लगता है कि अच्छा यानी कि तुम हो डिवाइन स्वॉर्ड पीक से। जी लाओ कहने लगता है कि मैं तुम जैसे बंदों को बहुत ही अच्छे तरीके से जानता हूँ, ये भी जानता हूँ कि मुझे तुम्हें कैसे हराना होगा। एक्चुअली में मुझे पर्सनली तुम्हारे ऊपर एक भी हमला करने की जरूरत भी नहीं होगी, क्योंकि मैं हूँ डिवाइन स्वॉर्ड पीक का लीडर। Xiao Chen कहने लगता है कि देखो एक लेडी के हराने के बाद मैं बिल्कुल भी नहीं चाहता कि मैं किसी बूढ़े इंसान की हड्डियों को तोड़ के रख दूं। वो तो अच्छा है कि मैंने अभी एक मास्क को पहन के रखा है, वरना सच में तुम्हारी इज्जत की तो धज्जियां उड़ जाती। इस बात पर जीलाओ कहने लगता है कि बच्चे जरा अपने मुंह को लगाम दो, तुम ये जानते भी नहीं हो कि तुम कितनी बड़ी मुसीबत को मोल लेने वाले हो। जिसके बाद जीलाओ ने एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग अटैक किया होता है और वो कहने लगता है कि चलो आज मैं तुम्हें दिखाता हूँ कि असली कैलीग्राफी कहते किसको है। इसके तुरंत ही बाद अब उसने यहाँ पर अपने ब्रश की मदद से काफी सारे हमलों को करना स्टार्ट कर दिया था। Xiao Chen केवल देख ही रहा था कि आखिर उसके ऊपर हमले कहाँ कहाँ से और कैसे कैसे किए जा रहे हैं। Xiao Chen कहने लगता है कि या तो तुम इस स्वॉर्डमैनशिप को यूज करो या फिर अपनी कैलीग्राफी को। जीलाओ कहता है कि देखो मेरे अंदर दोनों ही एबिलिटीज मौजूद है, तुम मुझे बता दो कि आखिर तुम कौन सी चीज को ट्राई करना चाहते हो। जिसके तुरंत ही बाद अब उसने यहाँ पर Xiao Chen के ऊपर बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग तरीके से हमलों को करना स्टार्ट कर दिया था। Xiao Chen देखता है कि वाकई में ये बंदा पिछले दो बंदों से बहुत ही ज्यादा ताकतवर है। Xiao Chen कहने लगता है कि तुम्हारी जो कैलीग्राफी की स्वॉर्डमैनशिप है वो मुझे अभी तक टच भी नहीं कर पाई है। Xiao Chen ने जैसे काफी बड़ी रॉक से उस पर हिट किया था, उसके तुरंत ही बाद अब वो यूज करने लगता है अपनी डेविल हैंड टेक्निक को। और ये डेविल हैंड टेक्निक इतनी ज्यादा स्ट्रॉन्ग होती है कि उसने जी लाओ के कैलीग्राफी को यूज करने वाले ब्रश को ही तोड़कर रख दिया था, जिसकी वजह से तभी जी लाओ ये कहने लगते हैं कि चलो मुझे पता चल चुका है कि मुझे तुम्हारे साथ में कुछ न कुछ तो करना ही होगा, जिसकी वजह से अब उसने यहाँ पर निकाल ली होती है अपनी कॉमन मैन से स्वॉर्ड। साथ ही साथ जी लाओ ने यहाँ पर अपने कई सारे क्लोन्स को भी बना लिया था, जो कि जैसे एक साथ अटैक कर देते हैं Xiao Chen के ऊपर, तो उनसे फाइट करने लगा था, अपनी स्पिरिचुअल पावर को यूज करने लगा था। जी लाओ कह रहा था कि हम तुम्हारे शरीर के टुकड़े टुकड़े करके रख देंगे, जहाँ पर अब जैसे ये सभी के सभी हमला करने वाले होते हैं Xiao Chen पर, तो फिर वो दोबारा से यूज करने लगता है अपने डेविल हैंड टेक्निक के सेकंड फॉर्म को, जिसने जी लाओ के सारे के सारे क्लोन्स को ही डिस्ट्रॉय कर दिया था। लेकिन तभी उसने दोबारा से अपने कुछ स्लैशिंग अटैक्स को प्रिपेयर करके Xiao Chen के डेविल हैंड के लेवल टू को भी डिस्ट्रॉय कर दिया था। इतना करने के बाद भी वो रुकता नहीं है और अपने अगले अटैक को भी समन करने लगता है। जो अटैक उसको हिट होने को जा रहा था वो बड़ी ही मुश्किल के साथ में खुद को बचा पाता है। जी लाओ अब यहाँ पर बार बार और लगातार हमले पर हमले करते जा रहा था, जिसमें से जैसे एक हिट हो जाता है Xiao Chen को तो उसकी हालत खराब हो जाती है और वो इंजर्ड होकर नीचे गिर जाता है। जी लाओ उससे कहने लगता है कि बच्चे अब तो तुम्हें ये पता चल ही गया होगा कि असली कैलीग्राफी कहते किसको है। लेकिन इतनी ज्यादा मार खाने के बाद भी Xiao Chen उससे यही कहता है कि अभी तुम देखोगे मेरी पावर्स का एक और नया रूप, क्योंकि अब उसने यहाँ पर यूज करना स्टार्ट कर दिया होता है डेविल्स हैंड टेक्निक के थर्ड फॉर्म को। ये अटैक सच में इतना ज्यादा टेरिफाइंग होता है कि उसकी वजह से जी लाओ भी डरने लगा था। उसे अपने आप को बचाने की कोशिश कर रहा था, लेकिन Xiao Chen रुकने वाला नहीं था। उसने यहाँ पर डेविल हैंड इतने सारे निकाल लिए थे कि जी लाओ ज्यादा समय तक उनको डॉज नहीं कर पाता और एक डेविल हैंड के अंदर फंस जाता है। Xiao Chen उससे कहने लगता है कि अगर मैं बात करूं किंग राव और हुओली तो उन दोनों की वजह से मेरी जो टाइगो टेक्निक है वो काफी ज्यादा इंप्रूव हो गई है। वो जैसे उसके सामने पहुंच गया था तो जी लाओ हंसते हुए उससे कहता है कि बच्चे अभी तो ये केवल शुरुआत ही थी। Xiao Chen उससे कहने लगता है कि देखो अब तुम चाहे कुछ भी क्यों ना कह लो, चाहे कुछ भी क्यों ना कर लो, लेकिन डेविल हैंड टेक्निक से बच पाना अब तुम्हारे भी बस की बात नहीं है। लेकिन जो जी लाओ होता है वो सच में बहुत ही ज्यादा खतरनाक बंदा है। उसने इतनी ज्यादा एनर्जी को गैदर कर लिया था कि वो एक ही झटके के साथ में ब्रेक कर देता है डेविल हैंड के लेवल थ्री को। जो नजारा तो Xiao Chen के लिए भी बहुत ही ज्यादा टेरिफाइंग था, क्योंकि अब जी लाओ उसी लेवल की पावर को यूज करने वाला है Xiao Chen को जान से मारने के लिए, क्योंकि अब उसने यहाँ पर समन कर ली होती है अपने एक बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग टेक्निक को, जिसको कहते हैं thousand of sword calligraphy technique, जिससे कि यहाँ पर हजारों की तादाद में स्वॉर्ड जाने लगते हैं Xiao Chen को जान से मारने के लिए। उसे बचने के लिए वो बहुत ही तेजी के साथ में यहाँ से वहाँ पर भागने लगा था, लेकिन ये सारी की सारी स्वॉर्ड को कंट्रोल कर रहा होता है जी लाओ, जिसकी वजह से वो जिस डायरेक्शन में चाहे उन स्वॉर्ड को ले जा सकता है। Xiao Chen को इन स्वॉर्ड से बचने के लिए बहुत ही ज्यादा मुसीबतों का सामना करना पड़ रहा था। ये नजारा देखते हुए जी लाओ को बहुत ही ज्यादा खुशी मिल रही थी, इसीलिए वो हंसते हुए अपने स्वॉर्ड के पावर लेवल को और भी ज्यादा बढ़ा दिया था। Xiao Chen अपनी मैजिकल पावर को यूज कर रहा था उसको रोकने के लिए, लेकिन अभी जो उसकी टाइगो टेक्निक होती है वो उतनी ज्यादा हाई लेवल की नहीं थी, इसकी वजह से वो चाह कर भी और ज्यादा टेक्निक्स को यूज कर ही नहीं पाएगा। वो कहने लगता है कि अगर ये सब कुछ इसी तरीके से चलता रहा तो वो बहुत ही जल्दी थक जाएगा। ये जो स्वॉर्ड होती है वो तो एकदम थंडरबोल्ट के जैसे अटैक कर रही थी Xiao Chen पर, जिनके अंदर अब उसने फंसा लिया होता है Xiao Chen को, जो कि उसको बहुत ही बुरी तरीके से घायल करके नीचे गिरा देती है। यहाँ तक कि इतने से भी जीला रुकता नहीं है और वो अपने एक फॉर्मेशन को यूज करने लगता है और ये कहता है कि बच्चे क्या तुम देखना चाहते हो कि एक हाईएस्ट लेवल की स्वॉर्डमैनशिप होती कैसी है, जिससे कि उसने अपनी उसी स्वॉर्ड टेक्निक को सीधा हिट कर दिया होता है Xiao Chen से, जिसके फिर अगले ही सीन में हमें दिखाया जाता है एल्डर वू को, जिसने अब कैद करके रख लिया होता है चीफ एल्डर को और शीलियांग को। एल्डर वू उन लोगों से कह रहा था कि हार और जीत ये हमेशा चलते रहती है। अब आप लोगों को इस बारे में जान लेना चाहिए कि जो डिवाइन स्वॉर्ड पीक है उनकी चर्चा, उनकी ताकत चारों तरफ ही फैल चुकी है। फिर आकर तुम दोनों मेरी बात को क्यों नहीं मान लेते? तुम लोग आकर क्यों भविष्य की ताकत के खिलाफ में जाना चाहते हो? जिसकी वजह से मास्टर शीलियांग कहने लगते हैं कि एल्डर फैंग, कि तुम हमारे लिंग सेक्ट के एल्डर हो, फिर आकर क्यों तुम अपने ही हाथों से अपने घर को तबाह करना चाहते हो? जहाँ पर तभी चीफ एल्डर की आंखें खुलती हैं और वो ये कहने लगते हैं यानी कि तुमने डिवाइन स्वॉर्ड सेक्ट वालों के साथ में हाथ मिला लिया, ये कितनी घटिया चीज है कि तुमने अपने ईमान को ही बेच दिया। वो अपना गुस्सा तो दिखा रहे थे लेकिन वो चाहकर भी यहाँ से बाहर नहीं निकल सकते। एल्डर वो कहने लगता है कि देखो धोखा देना, बर्बादी करना, ये सब कुछ मुझे आता है। मोमेंट पर तभी वहाँ पर आ जाता है एक डिसाइपल। वो कहने लगता है कि हेड मास्टर फैंग, आपको चलकर देखना चाहिए कि फ्रंट यार्ड में कितनी बड़ी गड़बड़ हो चुकी है। एल्डर फैंग अपने डिसाइपल से कहता है कि इन दोनों ही बुड्ढों पर तुम लोगों को नजर रखनी होगी, जब तक मैं लीडर नहीं बन जाता ये लोग कहीं पर भी नहीं जाने चाहिए। मैं ये चाहता हूँ कि ये दोनों ही मेरे नौकर बन के रहें। जिसके बाद फिर वो यहाँ से अपने डिसाइपल्स के साथ में बाहर चला जाता है। लेकिन जब मास्टर शीलियांग होते हैं वो बहुत ही ज्यादा दुखी हो रहे थे। वो ये कहने लगते हैं कि मेरे जैसा लीडर किसी भी सेक्ट में ना हो, मैं तो लीडर के नाम पे एक कलंक हूँ, मेरी वजह से एल्डर की बेइज्जती हुई, मेरी वजह से पूरा सेक्ट ही खतरे में आ गया। तो फिर चीफ एल्डर उनसे ये कहने लगते हैं कि क्यों तुम बेकार में बच्चों के जैसे रो रहे हो, हमारे साथ में और हमारे सेक्ट के साथ में जो होना था वो तो हो ही गया, इसीलिए रोना बंद करो और मेरी बात को सुनो। सुप्रीम एल्डर कहते हैं कि शीलियांग जल्दी से अपनी पूरी बॉडी को ही एनर्जेटिक बना लो और मुझे अपनी पावर्स देना शुरू कर दो। जिसकी वजह से एल्डर तुरंत ही यहाँ पर अपनी पावर्स को देने लगते हैं सुप्रीम एल्डर को, क्योंकि वो दोनों ही अपनी अपनी पावर्स को मिला के इस बैरियर को तोड़ना चाहते थे। शीलियांग कहते हैं कि सुप्रीम एल्डर अगर मैं इसी तरीके से अपनी पावर्स को यूज करता रहा तो मेरी बॉडी से मेरी पूरी की पूरी एनर्जी ही एग्जॉस्ट हो जाएगी। सुप्रीम एल्डर कहते हैं कि बस थोड़ा सा और इंतजार कर लो, जो तुम मुझे पावर्स दे रहे हो उनकी भी रफ्तार को बढ़ा दो। जो करते ही अब सुप्रीम एल्डर ने यहाँ पर समन कर लिया होता है लिंगयुन लोटस टेक्निक को, जिसका साइज वो जैसे ही बढ़ाने लगते हैं तो यहाँ पर जो बैरियर बना हुआ था वो भी ब्रेक होना स्टार्ट हो गया था। इसे वो पूरी तरीके से ब्रेक नहीं कर पाते, इसी वजह से उनकी हालत खराब होने लगती है। मास्टर शीलियांग कहते हैं कि एल्डर ये तो एक फॉरबिडन टेक्निक है, आखिर आपको ये कैसे आती है? लेकिन सुप्रीम एल्डर कहते हैं कि बकवास बंद करो और जल्द से जल्द यहाँ से बाहर निकल जाओ, क्योंकि मैं खुद भी नहीं जानता कि आखिर मैं इसको कब तक रोक के रख सकता हूँ। हमारे जितने भी डिसाइपल्स हैं तुम्हें ही उन सभी का ख्याल रखना होगा। जिससे कि मास्टर शीलियांग बाहर आते हैं और सुप्रीम एल्डर के सामने अपना सर भी झुकाते हैं। इसके तुरंत ही बाद अब वो जैसे यहाँ से जाते हैं तो सुप्रीम एल्डर ने अपनी पावर को यूज करना भी बंद कर दिया था और उसके अगले ही पल वो जो बैरियर होता है वो दोबारा से क्रिएट हो चुका था। इसके बाद अब हम लोग देख पाते हैं कि जीलाओ ने जैसे अपने फॉर्मेशन से अटैक किया था Xiao Chen के ऊपर, उसकी वजह से उसकी काफी ज्यादा हालत खराब हो गई थी, क्योंकि अब उस फॉर्मेशन की वजह से जमीन के अंदर से काफी सारी अजीब सी चीजें निकलने लगती हैं। जमीन के नीचे से काफी बड़े बड़े और भारी भरकम पत्थर निकल रहे थे जो कि अपने आप को बदल लेते हैं एक स्टोन स्वॉर्ड में। और उसी की मदद से हमला करना स्टार्ट कर दिया था Xiao Chen ने। जीलाओ कह रहा था कि तुम्हारा बच पाना अब बहुत ही ज्यादा मुश्किल है, क्योंकि अब जैसे ही एक और बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग अटैक हुआ होता है Xiao Chen पर, तो इस हमले से उसकी बॉडी से ब्लीडिंग तक होने लगी थी। इतना करने से भी अभी तक जीलाओ रुका नहीं था। वो कह रहा था कि अगर तुम सरेंडर कर दोगे तो हो सकता है कि तुम्हारे साथ में ऐसा कुछ ना हो और मैं तुम्हें बहुत ही आसान मौत मार दूंगा। जीलाओ ने वाकई में उसको मारते हुए उसकी बहुत ही बुरी हालत कर दी होती है। Xiao Chen की बॉडी में कई सारी जगहों पे इंजरीज आ गई थी, लेकिन वो जैसे ही देखता है जियांग मैंग को तो वो दोबारा से खड़ा होने लगता है, लेकिन जीलाओ रुकने वाला नहीं था। वो अपनी इस वॉर्ड को पूरी ताकत के साथ में हिट कर देता है Xiao Chen से, जिसको रोकने के लिए Xiao Chen ने यूज किया होता है डेविल हैंड के लेवल थ्री को, जिसके आने से जीलाओ की स्वॉर्ड तो टूट गई थी, लेकिन वो दोबारा से रिक्रिएट हो जाती है। जीलाओ बार बार लगातार उसको रिक्रिएट करके उस पर हमले पर हमले करते जा रहा था। तभी हम सुप्रीम Xiao Chen को देख पाते हैं स्पिरिचुअल वर्ल्ड के अंदर, जो कि यह कह रहा था कि उसको टाइगो टेक्निक को प्रैक्टिस करना ही होगा। केवल यही इकलौता तरीका है जिसकी वजह से वो उसको बराबरी की टक्कर दे पाएगा, क्योंकि अब जीलाओ ने लगातार इतने सारे हमले कर दिए थे अब तो इसकी वजह से इसका इफेक्ट देखने को मिलने लगता है Xiao Chen के स्पिरिचुअल वर्ल्ड के भी अंदर। Xiao Chen कह रहा था कि अगर ये सब कुछ इसी तरीके से ही चलता रहा तो हो सकता है कि कोई बहुत ही बड़ी अनहोनी हो जाए, लेकिन तभी इसकी बॉडी से अचानक से स्पिरिचुअल पावर्स बाहर निकलना स्टार्ट हो गई थी, जो कि एक्चुअली में होती है Xiao Chen की सुपर नेचुरल पावर्स। वजह से खुश होते हुए सुप्रीम Xiao Chen ये कह रहा था कि मैंने सोचा नहीं था कि इस बच्चे की बॉडी के अंदर इतनी ज्यादा स्ट्रॉन्ग मैजिकल पावर्स भी होंगे और इस सुपर नेचुरल पावर्स से भरी हुई बॉडी की वजह से वो डेफिनेटली पहुंच पाएगा सुप्रीम लेवल पर। इसी वजह से अब सुप्रीम Xiao Chen ने तुरंत ही अपनी सोल बॉडी को सुपर नेचुरल बॉडी के साथ में कनेक्ट करना स्टार्ट कर दिया था। ये दोनों ही बॉडीज जैसे ही एक दूसरे के साथ में कंबाइन हो जाती हैं तो उसकी वजह से Xiao Chen का पावर लेवल पहले से कई गुना ज्यादा बढ़ गया था। वो कहने लगता है कि आखिरकार मुझे चाहिए भी तो यही था, एक सुपर नेचुरल पावर्स वाली बॉडी जो कि मुझे मिल गई है। फायदा यह है कि अगर इस बच्चे की ये फिजिकल बॉडी भी डिस्ट्रॉय हो जाती है तो अपनी मैजिकल पावर्स का यूज करते हुए दोबारा से रीशेप कर पाएगा अपनी फिजिकल बॉडी को। सुपर नेचुरल और सोल बॉडी दोनों को ही कंबाइन करने की वजह से इतने कम समय के अंदर Xiao Chen ने प्रैक्टिस कर लिया होता है टाइगो के फोर्थ लेवल को। इस मोमेंट पर तभी वो इस बॉडी दोबारा से हिट होने वाली होती है Xiao Chen को, तो उसको रोकने के लिए Xiao Chen यूज करने लगता है सोल ईटिंग थंडर टेक्निक को। और ये सोल ईटिंग थंडर इतनी ज्यादा स्ट्रॉन्ग होती है कि वो इस स्वॉर्ड को ब्रेक करने के साथ साथ जीलाओ की बॉडी से भी पावर को एब्जॉर्ब करने लगती है। खुद भी हैरान हो रहा था कि आखिर ये पावर्स अचानक से इस लड़के के अंदर कहां से आ गई। जीलाओ को खुद भी ये लगने लगता है कि अब चाहे कुछ भी हो जाए लेकिन वो इससे बच नहीं पाएगा। वो बड़ी मुश्किल के साथ में जैसे तैसे करके केवल अपनी जान को बचा पाया था। उन्हीं इंजरीज के साथ में अब वो आ जाता है Xiao Chen के सामने और उससे पूछने लगता है कि बच्चे आखिर तुम कौन हो। Xiao Chen कहता है कि देखो मरने वाले लोगों को ज्यादा सवाल नहीं पूछने चाहिए। जीलाओ कहने लगता है कि बच्चे ज्यादा घमंडी मत बनो, चलो अब जरा मैं तुम्हें अपनी असली ताकतों को दिखाता हूँ। और वो अपनी टेक्निक को जैसे ही समन करने लगता है तो Xiao Chen उससे कहता है कि तुम जो भी समन कर रहे हो मुझे नहीं लगता कि वो इतने ज्यादा पावरफुल और सीरियस टेक्निक होगी। और अब ये दोनों ही कैरेक्टर्स अपनी अपनी बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग टेक्निक को समन करने लगते हैं, जिसकी वजह से तभी आसमान में से एक लाइटनिंग स्ट्राइक होती है जिसको देखकर ये दोनों ही रुक गए थे, क्योंकि फिर तभी यहाँ पर इन दोनों के ही सामने एक और नए बंदे की एंट्री हो जाती है, जो कि कौन है क्या है ये दोनों ही नहीं जानते। वो उन दोनों से बिना कुछ कहे ही जैसे ही जाने लगता है।
है।
जीला उससे कहता है कि बच्चे अब तुम कहाँ से आए हो और कौन हो, और मेरे सामने आकर तुमने इतनी बड़ी जरूरत करने की कोशिश भी कैसे की। वो बंदा कहता है कि बकवास बंद करो, और उसकी केवल चुटकी बजाते ही जीलाओ के ऊपर इतनी ज्यादा खतरनाक लाइटनिंग स्ट्राइक होती है कि वो एक ही पल में खत्म हो जाता है।
की।
और ये बंदा एक्चुअली में यहाँ से ले जाने के लिए आया होता है जियांग मैंग को। जैसे उसको लेकर जाने लगता है तो Xiao Chen कहता है कि मुझे बताओ कि आखिर तुम कौन हो, मुझे ये जानने का पूरा पूरा हक है कि आखिर तुम मेरे फ्रेंड को कहाँ पर लेकर जा रहे हो।
हो। हो।
चुपचाप उसे नीचे रख दो तो मैं तुम्हें आसानी के साथ में जीने दूंगा और जाने दूंगा। वो बंदा स्माइल करते हुए कहता है कि देखो मुझे तुम्हें मारने में जरा सी भी दिलचस्पी नहीं है। और इसी के साथ में एपिसोड भी यहीं पर ही खत्म हो जाता है।